नमस्कार। तो जो हम सभी चाहते थे वो हो चुका है। Igor Stimac का कॉन्ट्रैक्ट जो है टर्मिनेट कर दिया गया है। अब इसके ऊपर थोड़ी डेप्थ में हम बात भी करेंगे कि ये कितना इजी है, कितना टफ है और अभी आगे क्या सिचुएशंस आने वाली है, क्योंकि ये देखने सुनने में तो बहुत सही है कि टर्मिनेट कर दिया भाई, जो चाहते थे हो गया, अभी जाएगा भाई, है ना, एक्सक्यूज वगैरह सुनने नहीं मिलेंगे हमको। लेकिन देखिए, जैसे कि आपको पता है कि जो क्लॉज था कॉन्ट्रैक्ट का, उसमें टर्मिनेशन मतलब रिलीज नहीं कर सकते, टर्मिनेट नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, सब कुछ था फेवर में Igor Stimac के, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट था। तो अभी आपके दिमाग में आएगा कि जब सब कुछ Igor Stimac के फेवर में, कंपनसेशन हमको उसको देना था, तो ऐसे कैसे ऑल इंडिया football फेडरेशन ने उसका कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर दिया? तो देखिए, सबसे पहले तो सिंपल सी बात सोचने वाली है कि अगर ऑल इंडिया football फेडरेशन इतना बड़ा कदम उठाया है उन्होंने, तो कुछ तो उनके पास भी ऐसा कुछ है जो कि उनको एक लीगल बैटल लड़ने के लिए स्ट्रांग बनाता है, कुछ तो उनके पास है। और देखिए, अभी आपको लगेगा कि Igor Stimac को टर्मिनेट कर दिया, अब ये फ्लाइट पकड़ के पहली फुर्सत में चला जाएगा। देखिए, क्या आपको लगता है कि Igor Stimac अपने पैसे छोड़ के जाएगा? मुझे तो नहीं लगता भाई। उसको कंपनसेशन जो मिलना है करोड़ों में, मे भी हो सकता है कि एग्जैक्टली जितना चाह रहा उतना ना मिले, थोड़ा कम मिले, लेकिन बिना पैसे के वो जाएगा ऐसा मुझे तो नहीं लगता। तो वो मे बी जो है वो कोर्ट में जाएगा, fifa के पास भी जाएगा, ये तो डेफिनेटली मुझे तो लगता है। और आपको भी क्या ऐसे लगता है? क्योंकि जिस टाइप का Igor Stimac है, मतलब कि अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागना, दूसरों पे एक्सक्यूज लगा देना, तो ये सब चीजों को देखते हुए मुझे तो लगता है कि वो कोर्ट में बिल्कुल लीगल फाइट करके पैसे निकालना ही चाहेगा। अब देखिए, एक बार हम फिर से कॉन्ट्रैक्ट की अगर बात करें तो भाई देखो ये कितनी बड़ी मतलब इंटेंशनली है और या जो भी है। जैसे कल्याण चौबे ने कहा कि भाई ये तो इंटेंशनली था कि Igor Stimac का कॉन्ट्रैक्ट इस तरीके का साइन किया गया था। अब देखिए, मैं यहाँ पर सिंपल सी एक बात बोलना चाहूंगा जो कि ऑल इंडिया football फेडरेशन को आगे से भाई इसके ऊपर बिल्कुल सख्ती से ध्यान देना है कि कोई भी बड़ा फैसला अगर हो तो भाई एक बंदा डिसीजन न ले कि हाँ सेक्रेटरी ने डिसीजन ले लिया, बाकी सबको पता ही नहीं है, बाकी सबको बाद में पता चल रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सारे बड़े डिसीजन जो है आफ्टर जो है टेक्निकल कमेटी या जो भी कमिटीज की मीटिंग होती है उसके बाद ही होना चाहिए, ताकि सबका पहले ओपिनियन तो जान सकें, then सही है गलत है ऐसे डिसाइड हो, फिर चीजें आगे बढ़े। अब ले तो लास्ट टाइम क्या आपने जैसे कि देखा, कल्याण चौबे को पता नहीं, इधर टेक्निकल कमेटी के चेयरपर्सन I am Vijayan को पता नहीं, कॉन्ट्रैक्ट के टाइम आपने देखा बस हमको सोशल मीडिया पे फोटो आई साजी प्रभाकरन और Igor Stimac की कि कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू एक्सटेंशन हो गया मतलब। तो यहाँ पर साजी प्रभाकरन को तो पता था ना कि इस कॉन्ट्रैक्ट में जो है ये टर्मिनेशन क्लॉज हटा दिया गया है या नहीं है, तो उसको पता था, लेकिन इस बारे में तो चर्चा करी ही नहीं गई कभी, उनके साइड से भी कभी बोला ही नहीं गया। सेम टाइम पर मैं कल्याण चौबे की भी गलती मानता हूँ, क्यों? क्योंकि आपने एक सिंगल पर्सन को इतनी ज्यादा पावर दे दी और बाकी जो है वो किसी को पता ही नहीं है, तो ये भी गलत है। तो आपके ऊपर भी उतना ही सवाल उठना बिल्कुल लाजमी है कि आपके अंडर इतनी सारी चीजें कैसे हो गई गलत, और बाद में आप सारे एक दूसरे के ऊपर एलिगेशंस लगा रहे हैं। तो इससे बेहतर क्या है कि कोई भी बड़े डिसीजन आप एक साथ बैठकर उसके ऊपर सहमति हो या असहमति हो फिर डिसाइड हो। तो ये एक लर्निंग है ऑल इंडिया football फेडरेशन के लिए कि आगे ऐसी गलती ना हो जब हम कोच को जो है हायर करें या कोच का कॉन्ट्रैक्ट बनाएं, कि ये सब हमारे फेवर में होना चाहिए। भाई कॉन्ट्रैक्ट की जितनी भी बातें होती है हम जब चाहे निकाल दे, जब चाहे रख लिए, हमारे जो है हमारे पास पावर होना चाहिए। आपने तो कोच को पावर दे रखी थी, मतलब एक तरीके से बेच दिया था कि भाई मतलब आप जाओगे तो कंपनसेशन भी देना है और ऊपर से हम तुमको छोड़ भी नहीं सकते, सब कुछ मतलब पांचों उंगली घी में Igor Stimac के, और हम बाहर से देख रहे हैं। और एक और चीज है, नया कोच हम जो भी साइन करें, क्योंकि लास्ट टाइम जो कमेटी ने भाई कोच हायर किया था, मुझे नहीं लगता कि भाई वो बिल्कुल दिमाग से सोच समझ के उन्होंने हायर किया था। क्योंकि आप Igor Stimac के अगर आप कोचिंग करियर की कुंडली एक बार देखो, आप देखोगे क्रोएशिया नेशनल टीम की जॉब जब उन्होंने छोड़ी थी उसके बाद वो क्रोएशिया की लीग में कोच बने, वहां पर सात महीने कोच रहे वो, सात महीने, ठीक है, सात महीने बाद टीम ने उनको निकाल दिया पहला। उसके बाद वो जाते हैं ईरान की लीग में, ईरान की लीग में वो छह महीने कोच रहते हैं, ईरान का क्लब उनको निकाल देता है। उसके बाद वो जाते हैं कतर की लीग में, कतर की लीग में जो क्लब है छह महीने वहां पे कोचिंग देते हैं, वहां से निकाल दिया जाता है। अब सोचिए छह छह महीने में हर जगह से क्यों निकाला गया। आप देखेंगे अगर उनके स्टैट्स पे कि परफॉर्मेंस बहुत ही पुअर रहा, जिसकी वजह से क्लब ने उनके साथ लंबा जो है व्यवहार रखा ही नहीं, उनको छह छह महीने में निकाल दिया। तो 2017 की मई में कतर लीग का जो क्लब था उस क्लब से वो निकले। उसके बाद दो साल तक वो कहीं किसी भी टीम में ऐसा कोच नहीं थे, 2019 मई तक, दो साल तक। 2019 मई में indianfootballteam के वो हेड कोच बनते हैं। अब आप खुद दिमाग लगाइए, एक कोच जो पिछले दो साल से कहीं कोचिंग भी नहीं दे रहा है, लास्ट जो वो तीन क्लब में रहा है उसको हर जगह से छह से सात महीने में निकाल दिया गया है। ऐसे कोच ने ऐसे कौन से दावे किए कि आपने उसको हायर कर लिया नेशनल टीम के लिए कि ये हमारी कंट्री को आगे लेके जाएगा, और बाद में आपके ने क्या देखा, खाली एक्सक्यूज ही मिले आपको। एक बीच में एक थोड़ा सा कुछ है ना friendly tournament, SAFF cup, intercontinental cup, tri nation series में जीते, और जो मेजर जहां पे जीतना चाहिए, जहां मेजर जहां पे परफॉर्मेंस चाहिए था क्वालिफायर्स में, एशिया कप में, वहां हम जीरो रहे। तो ये भी एक सबक है कि जो टेक्निकल कमेटी है वो सही तरीके से कोच की परख करें। अब हालांकि अभी जो टेक्निकल कमेटी उसमें सारे प्लेयर्स हैं, तो I hope कि, और मैं बिल्कुल मुझे ऐसा लगता है कि अब वो जो कोच ढूंढेंगे अच्छा ही ढूंढेंगे, और अभी भी नहीं ढूंढा तो फिर तो मैं कुछ कहने लायक बचूंगा ही नहीं। तो I hope कि अब सही से प्रोसेस को फॉलो किया जाए। और देखिए Igor Stimac के कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ना ये एक सही दिशा में football को लेकर जाने की तरफ भी हो सकता है कि हम एक सही कोच लेकर आए जो एक आर्किटेक्चर के जैसा काम करे कि है ना indianfootball को बनाने के लिए, कि वो अच्छे से सभी के साथ, सारे स्टेक होल्डर के साथ मीट करे, isl क्लब्स सबके साथ, और फिर ऐसा indianfootball के लिए कैसे एक अच्छा बेहतर क्या हो सकता है उसके बारे में सोचें। बाकी अभी ऑल इंडिया football फेडरेशन और Igor Stimac का लीगल बैटल आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि, क्योंकि यहां पर पैसों का इन्वॉल्वमेंट है और पैसे बिना लिए कोई बंदा जाएगा ये थोड़ा हजम होने वाली बात नहीं है। तो बाकी एक बहुत अच्छा फैसला लिया मैं कह सकता हूं ऑल इंडिया football फेडरेशन ने, ये बहुत जरूरी था, ये बहुत ही जरूरी था कि Igor Stimac को निकाला जाए। और अब ऑल इंडिया football फेडरेशन को किसी बड़े नामी कोच को साइन करने की जरूरत नहीं है कि मॉड्रिच का कोच था तो indianfootball को भी आगे लेके जाएगा, ऐसा नहीं। ऐसे कोच को हायर किया जाए जिसके पास्ट जो वर्क है वो बोल रहे हो कि भाई देखो इस बंदे ने काम किया है और ये आपकी टीम के लिए भी काम कर सकता है, ऐसे कोच को हमको लेकर आना। बाकी आपके क्या थॉट्स है इस पर, कितने खुश हैं आप, और ऑल इंडिया football फेडरेशन और Igor Stimac के बीच में अब एक जो बैटल आएगा इसके लिए आप कितना एक्साइटेड हैं या आपके क्या ओपिनियंस है इसके ऊपर, आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।